पूर्णियां से मैं कहीं नहीं जाओं ये पपू यादो का पूणिया युद्ध है इंडिया गडबन्धन में सीटों के एलान से पहले पपू यादो अपने राजनेतिक गुरूर लालू यादो से मिले थे उनका आशिरवाद भी लिया था लेकिन राजनीती में अपनी अलग स्टाइल के लिए मशूर लालू यादों ने पपू यादों के साथ खेला कर दिया जी हाँ, कॉंग्रेस और आरजेटी में पूनिया सीट पर प्रगराव थमने का नाम नहीं ले रहा और इसकी वज़ा है कॉंग्रेस में ताजा ताजा शामिल हुए पपू यादों लेकिन बतोर महाकडबंधन प्रत्याशी बीमा भारती के नाम के ऐलान के बाद भी पपू यादों खामोश नहीं बैठे और एक नया दावा ठोक दिया है कि वो लड़ेंगे तो पूनिया से ही और दो अप्रैल को पूनिया लोगसभा सीट से वो नामांकन भी करेंगे चार तारिकों आप पूर्णिया की जंता की भावनों के अनुकूल, कॉंग्रेस की जंदा, पूर्णिया की धर्ती पर फाराये जाएंगे। कॉंग्रेस की जंदा ही पूर्णिया में रहेगी। कॉंग्रेस की जंदा ही अस्थापित होगी। दावा ये भी है कि वो कॉंग्रेस के सिंबल पर ही पूर्णिया सीट से नॉमिनेशन करेंगे। पपू यादो ने ये भी दलील दी कि ऐसा वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सिर्फ वो नहीं बलकि पूर्णिया की जंदा भी ये जाती है कि पूर्णिया से ही वो चुनाव लड़े। और ऐसा इसलिए क्योंकि पप्पू यादो पिछले एक साल से पोनिया में काम कर रहे हैं और यहां के एक एक परिवार से मिल चुके हैं और यहां से सांसद भी रह चुके हैं पप्पू यादों ने हाल ही में लोग सभा चुनाओं 2024 के लिए कॉंग्रेस से हाथ मिलाया था और अपनी पार्टी का विले भी कॉंग्रेस में कर दिया था यही वज़े है कि बीमा भारती को टिकेट मिलने के बाद भी लगातार पप्पू यादों ये दावा कर रहे थे कि उन्हें कॉंग्रेस पर भरोसा है पप्पू यादों ने कहा था कि मैंने अंतिम फैसला कॉंग्रेस की लीडर्शिप पर छोड़ा है दूसरी तरफ बिहार के पूर उप्ट मुक्षमंत्री और आरजेडी निता तेजस्वी यादों ने कहा कि उनकी पार्टी का गडबंधन कॉंग्रेस से हुआ है ना कि कि किसी व्यक्ति से है कि बिहार में जो है चोकाने वाले जो परिणाम वह सामने आई हैं आप लोग दिकें भाकल पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी है आजी तीन लेफ्ट पार्टिया है और खॉंग्रेस यनि पांच दल का ये महागडबंधन और पांचों को जो है सीड़ बटवारा हो गया दूसरी तरफ एंडिये खेमे अगर आप देखेंगे तो कई लोगों को तो जगे मिली ही नहीं जनता का गडवन्दन है और हम लोगों मजबूती के साथ चुलाएं वहीं पूनिया से आरजेडी के उमिद्वार बीमा भारती ने पपू यादो को नसीहत देते हुए कहा कि शीर्ष नेत्रितों ने उन्हें पूनिया से आरजेडी का उमिद्वार बनाया है बीमा भारती ने ये भी कहा कि पपू यादों उनसे बड़े हैं उन्हें महागडवन्धन का धर्म निभाना चाहिए सभी दलों ने मिलकर सीट शेरिंग कर उन्हें पूनिया से उमिद्वार बनाया है इसका पपू यादों को भी सम्मान करना चाहिए बिहार में महागडवन्धन में सीट शेरिंग फाइनल होने के बाद से ही पपू यादों की उम्मीदों पर पानी फिरता डिखने लगा लेकिन पपू यादों लगातार मैदान में डटे रहे आरजेडी ने पपू के फैसले को कॉंग्रेस का अंधरूनी मामला बताया वहीं बिहार में इंडिया गडवन्धन के बीच आपस में फाइट होने की आशंका भीच बीजेपी ने भी कॉंग्रेस की चुट के लिए यह मामला está Congress Party का है जहाँ जिरना李 उनको लेना है उस वाल से हो सकता है राष्टी-जनता दल का कोई मतलब लिए यह लिकिन अब गटवंदन का हिस्या और उन्होंने कैया दिया कि हमारे मैंने एक लाइन में कहा ना Congress Party का मामला है Congress Party सभ़ दिरना लेगी किस पे तरस खाये भारती जंता पाटी किस पे तरस खाये। पपु यादव पे तरस खाये कि लिए पागल हुए जाना है। महा कटबंधन में मचे घमासान पर बिहार के डिप्टी सीम विजय सिन्हा ने कहा कि कॉंग्रेस जैसी नैशनल पार्टी भी बेबस दिखाई दे रही है। पार्टी को अपने सर्तों पर समझाउता करने के लिए बीबस कर दे और वह पार्टी बेबसी के साथ समझाउता कर ले जब पहले राउंड का नामांकन समाप्त हो गया। उसके बाद सीट सेरिंग और अब घोसना कर रहे हैं। ये उनकी विवस्ता साब दिखाई परती है। अब समझे कि अगर पप्पु यादो आरजेडी के लिए पूनिया सीट छोड़ने को तयार नहीं होंगे तो क्या हो सकता है। जबकि RGD ने बीमा भारती को पूनिया से उम्मिद्वार उता रहा है, उधर इस सीट पर विपक्ष का मुकाबला NDA के जेडियों से प्रत्याशी संतोष कुश्वाहा से है। अब ये प्रत्याशी को हो सकता है। पूर्वी चंपारण, पूर्णिया, मधेपूर, गोपाल गंज शामिल है। वही नौ सीटें कॉंग्रेस को मिलें जिन में किशनगन, कटिहार, समस्तिपूर, पटना साहे, सासारा, पश्यमी चंपारण, मुजफ़रपूर, भागलपूर, महराज गंज सीटें हैं। जबकि बाकी की पांच सीटें लेफ्ट को मिली हैं, जिन में आरा, काराकार, नालंदा, बेगुसरा, खगडिया हैं। बिहार में इंडी एलाइंस के बैनर तले बिपक्षी पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं। और आरजेडी ने जेडियू से इस्तीफा देकर आई, रुपॉली की विधायक बीमा भारती को चुपके से पूनिया में उम्मित्वार बना दिया। बीमा भारती की आरजेडी के लिए नजदीकियों की पहली जलक 2020 में मिली थी, जब उन्होंने लेसी सिंग को मंत्री बनाये जाने का खुला विरोध किया था। बाद में नितीश कुमार से उनकी तनातनी इतनी बढ़ गई की 12 फर्वरी को स्पीकर के और विश्वास प्रस्दाव के दोरान वो सदन से नदारत रहें। हाना कि विश्वास मत के वक्त वो सदन में हाजिर हो गई थी। बीमा भारती इस बाद से भी नितीश कुमार से नाराज होई कि उनके पती और बेटे को पोलिस ने विश्वास मत की पहले की रात में दिरफ्तार कर लिया था। वहीं जेडियू ने संतोष कुस्वाहा को एक बार फिर से पूर्णिया से अपना उमीदवार बनाया है। दूसरी बार 2019 में जीते और एक बार फिर से जेडियू ने उन पर फरोसा जताया है। कि एक बार फिर से जेडियू जे लुड़ा लज़ा है।